बिस्मिल्ला इरमाने रहीम आज की रेसिपी है बहुत ही यमी से कोफते चिकिन कोफते इसके लिए हमें चाहिए चिकिन 400 ग्राम बोनलेस हारी मिर्च पिसीवी डेड़ खाने का चमच लिमू का रस एक खाने का चमच हल्दी पॉडर एक खाने का चमच जीरा पॉडर एक खाने का चमच लसन अद्रक का पेस्ट एक खाने का चमच लाल मिर्च पॉडर एक खाने का चमच नमक एक खाने का चमच सूखा दनिया एक खाने का चमच प्याज चॉप कीवी एक खाने का चमच इसको मैंने दबा के पानी निकाल लिया था प्याजों का अब पुदीने के पत्ता तकरीबन दो चमच और धनिया तीन चमच ब्रेड क्रम्स शाहिए एक कप अब इसको हमने चॉप करके एक फाइन सा पेस्ट बना लिया है इसको हमने चोटे चोटे जितने आप कोफतों का साइज रखना चाहते हैं यह बॉल्स बना लिजिए सबके लिजी मज़दार से बॉल्स बन गए अब एक अलग पैन में हमने ओयल लिया है एक कप इसके अंदर मैंने यह पैस काटके डाल दिया एक बड़ी पैस थी इसको मैं गोल्डन ब्राउन कर लूँगी यह गोल्डन ब्राउन करके मैंने निकाल लिये अब यह मैंने अलग से एक कप में लिया है धनिया पौडर एक चमच जीरा एक चमच गरम मसाला आदी चमच लाल मिर्श पॉडर एक चमच हल्दी एक चमच नमक एक चमच और तक्रिबन एक प्याली दही की है और वो जो मैंने पहले प्यास रेट की थी उसका पेस्ट बना लिया था हमने फिर ब्राउन करके रखी ती उसका पेस्ट बना लिया था अब मैंने इसके अंदर कोफ्ते ढाल दीज़े हैं इसको हम हिलाएंगे नहीं खाली ऐसे कडहाई को हिला लेंगे लेकिन चमचा नहीं मारेंगे अब इसके अंदर हमने बॉइल अंडे डाल दी हैं जितना आप चाहते हैं और साथ में हरी मिर्चें डाल दी हैं अब इसको पांच मिनट का दम देंगे तो कोफते तयार हैं बहुती यमी तयार हुएं इंजॉय करें बहुती यमी तयार हुएं